दोस्तों ये धान की रोपाई हो रही है। ये देखिए, ये रोटावेटर है, इसको रोटावेटर बोलते हैं, जो ट्रैक्टर के पीछे ही जुड़ा हुआ है। और ये देखिए क्या रबड़ी बना रहा है इसकी। ये देखिए, ये धान की रोपाई करने के लिए यह खेत को तैयार किया जा रहा है। ये देखिए, मैं दिखाता हूँ, इधर रोपाई हो चुकी है। इसमें भी इसी तरीके से धान की रोपाई की गई है। पहले खेत को तैयार किया गया है, उसके बाद में ये धान की रोपाई की गई है। ये देखिए, और ये दूसरा खेत है। आज मैं अपने खेतों पर आया हुआ हूँ। ये ट्रैक्टर लगा हुआ है। ये देखिए, ये कुछ किसान हैं इधर, इनसे बात करते हैं हम। दोस्तों इन किसानों से बात करते हैं कुछ। हाँ जी सर, आप अपना नाम बताइए।
सर्वेश कुमार।
ये आप क्या कर रहे हैं अब इस खेत में?
ये धान लगा रहे हैं
धान। तो इसके लिए क्या करना होता है, खेत की रोपाई करनी होती है, कैसे?
जी। हाँ, सबसे पहले सिंचाई करके उसके बाद में ट्रैक्टर से, हाँ, पहले सिंचाई करके सबसे पहले, और फिर धान को मतलब मिट्टी को बिल्कुल गोल गोल, इसे गोल बोलते हैं, गोल करते हैं।
थोड़ा तेज बोलेंगे? जी जी।
उसके बाद में फिर रोपाई होती है धान।
फिर उसके बाद में धान की रोपाई होती है।
जी हाँ, जी हाँ।
तो ये घोल जो किया जा रहा है ये शायद इसलिए किया जा रहा है ताकि घास ना हो इसमें,
घास ना हो और जो धान है, धान सही तरीके से पैदावार हो।
धान की पैदावार सही तरीके से हो, इसलिए इसकी धान की इसको मतलब घोल किया जा रहा है,
हाँ जी। हाँ, और फिर पानी पानी की रुकावट हो जाती है।
पानी की रुकावट हो जाती है।
ओके।
ये देखिए, ये मैं दिखाता हूँ आपको, ट्रैक्टर आया हुआ है, ये इसमें व्हील है अंदर, आप देखिए। ये वीडियो मैं उन लोगों के लिए बना रहा हूँ जिन लोगों ने धान की रोपाई नहीं देखी है, या जैसे बच्चे होते हैं उनको नहीं पता होता कि धान चावल कैसे बनता है। ये चावल बनाने का प्रोसीजर है, उसको उगाया जाता है धान के रूप में, उसके बाद में मशीन के द्वारा चावल को निकाला जाता है। अब इस खेत को तैयार होने के बाद में फिर इस खेत को तैयार होने के बाद में अब हम इस खेत में की तैयारी करेंगे। ये आप जो देख रहे हैं किसान आगे, यहाँ पर ये धान की रोपाई की तैयारी करी जा रही है। तो दोस्तों अगर ब्लॉग अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। चलिए दोस्तों चलते हैं, मिलते हैं अपने नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए नमस्कार।